यूपी के बुलंदशहर की वन विभाग की टीम के हाथ बड़ी सफलता लगी है। वन विभाग की टीम ने एक ट्रक में अवैध रूप से ले जा रहे प्रतिबंधित वन्यजीव मादा हाथी को बरामद कर दो लोगों को गिरफ्तार किया है। बुलंदशहर के गुलावठी में स्थित वन विभाग की नर्सरी में खड़ा ये है मादा हाथी, जिसे क्षेत्र के वन विभाग के एसडीओ गौतम सिंह ने उस समय पकड़ लिया जब इस मादा हाथी को एक ट्रक में लादकर बिजनौर ले जाकर अलीगढ़ की तरफ ले जाया जा रहा था। जिला वन अधिकारी की माने तो ट्रक चालक मादा हाथी के दस्तावेज नहीं दिखा सका, जिसके कारण मादा हाथी को कब्जे में लेकर दो लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है। हालांकि वन विभाग मुख्य वन संपदा प्रतिपालक के निर्देश के बाद बरामद मादा हाथी को संरक्षित स्थान पर भेजा गया। बुलंदशहर से जिला संवाददाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट।
हाथी पकड़ा गया है, कहाँ पकड़ा गया है, क्यों पकड़ा गया है और ये इस वक्त कहाँ है?
ये गुलावटी के पास हमारे रेंज अधिकारी आरओ सियाना ने पकड़ा है। सूचना मिली थी कि एक कोई लोड करके लिए जा रहा है, उसके कागज पत्र देखें तो स्टाफ ने सुबह मॉर्निंग में पकड़ा उसको, उसके कागज पत्र मांगे। कागज पत्र जो उसमें ट्रक में जा रहा था, ट्रक को पकड़ के रिटर्न कर लिया गया है और जो उसमें उसके साथ थे मावा छोड़ के दो लोगों को पुलिस कस्टडी में दे दिया है, एफआईआर करा दी है, गाड़ी भी पकड़ ली, पुलिस को अभी दे दी है, उसकी जांच जारी। हमने एसडीओ साहब को जांच अधिकारी नामित कर दिया गया। वाइल्ड लाइफ एक्ट में जांच अधिकारी एसीएफ से नीचे नहीं होता उसको।
अब एलिफेंट कहाँ है?
सर क्या तस्करी के बिंदु पर भी जांच की जा रही है कि क्या एलिफेंट की कोई तस्करी?
तस्करी तो एलिफेंट की तस्करी नहीं कोई करता है, छोटा मोटा हाथी वही हमारा स्टाफ के पास है, अभी उन्हीं कस्टडी में है।
अब हाथी कहाँ पर है सर?
कल कोर्ट से माननीय न्यायालय से रिलीज आर्डर लेंगे, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन से लिखित परमिशन मिल जाएगी, जहां जाने के लिए कहेंगे वहां हम हस्तगत कराएंगे उसको। ये है प्रोसीजर उसका।
ठीक है, शुक्रिया sir.
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।